दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे टॉप 3 बेस्ट फ्लेक्सिप स्मार्टफोनों के बारे में जो की आपको Amazon Flipkart Donor Platform पर 25,000 की प्राइज रेंज में देखने को मिल जाएंगे अगर आप लोगों का बजट 25,000 है और आप इस प्राइज रेंज में आप ऐसे स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हैं जो की आपकी सारी रिक्वार्मेंट को अवरल फुल्फिल कर सकें तो आप ही वीडियो लास्ट तक देख लेना इन स्मार्टफोनों के अंदर आपको टॉप नच लेविल का कैमरा सेट अप फ्लैक्स लेविल की डिस्प्ले पावर्फुल प्रोसेसर के साथ आपको काफ इच्छी बैटरी और फास्ट चाजिंग देखने को मिल जाएगी स्मार्टफोन के अंदर एकदम नेक्स लेविल के एडवांस स्पैक्स देखने को मिलते हैं स्टब बाइ स्टब एक्स्टब एक्स्प्रेंट करता हूं सूपर एमो लेटी 6.4 इंचिस की डिस्प्ले 90 हर्स का रिफ्रेस रेट 84.2 परसेंट का स्क्रीन टू वर्डी रेस हो कोर्णिंग गुर्ले ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी प्रोजेटर इसमें आपको देखने हो मिलेगा ओक्ता कोर मीडियाटक डिमंसिटी 920 शिक्स नानमिटे के साथ आता है अपग्रेड़ेवल एंड्रोइड 13 पर देखने हो मिलेगा बाकि एंड्रोइड 12 पर वेज्ट है रियल्मी यूई 4.0 पर वर्क करेगा रन भी काफी अच्छे करेगा बिकोज आपको एकदम नीट एंड क्लीन यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा इसमें आपको रियर पार्ट में ट्रपल कैमरा सेटप देखने हो मिलेगा 48 मेंगा बिक्सिल का प्रामरी, 8 मेंगा बिक्सिल का अल्टरवाइड, 2 मेंगा बिक्सिल का मैक्रो 16 मेंगा बिक्सिल का फ्रेंट में सेल्फी कैमरा 3.5 mm के jack के साथ आपको stereo speakers भी देखने हो मिलेंगी Bluetooth Vision 5.2, USB Type-C 2.2 In-Display fingerprint sensor देखने हो मिलेगा, security काफी ची है 5000 mh की बेट्टी के साथ 33W का fast charger देखने हो मिलेगा Premium 2 color scheme देखने हो मिलेंगी इस smartphone के price आपको, like already मैंने आपको होता दिया 25,000 के ender देखने हो मिलेगा Premium देखने को मिलेगी काफी दर light weight, compact और silly में Definitely आप इसको considerate कर सकते हैं बात करते हैं, next smartphone के बारे में जो कि रहता है Vivo की तरफ से Vivo T1 Pro, इस smartphone के अदंदर आपको किसी फीचर में compromise नहीं करना पड़ेगा क्या सकते हैं, ये एक all-round day smartphone है Step by step explain करता हूँ, doubt clear हो जाएगा सबसे पहले बात करते हैं, display के बारे में तो दोस्तों इसमें आपको MOLED 6.44 इंजिस की display देखने हो मिलेगी HDR 10 Plus की support है 1300 needs की peak brightness साथी 85.1% का screen to body ratio Octa-Core Qualcomm Snapdragon 778 5G processor देखने हो मिलेगा 6 nm के साथ आता है Android version 12 पर waged है Infantast 12 पर रन करेगा इसमें आपको rear part में triple camera setup देखने हो मिलेगा 64 में आप इक्सिल का primary camera है 8 में आप इक्सिल का ultra wide 2 में आप इक्सिल का macro Front में 16 में आप इक्सिल का selfie camera है साथी इसमें आपको काफ इच्छे speakers के साथ Bluetooth version 5.2 देखने हो मिलेगी USB Type-C 2.0 with OTG In-Display fingerprint sensor है 4700 mAh की बैटी है 66 Watt की fast charging है Oral fast charging है काफ इच्छे आपको battery backup देखने को मिलेगी सारे specs आपको top notch level के देखने हो मिल जादे है Battery charging, camera display, सारी चीज़े Under 25,000 में काफी ज़्यदा better value for money है Vivo का T1 Pro तो आप इस smartphone को भी purchase कर सकते हैं And अब बात करें build quality की बारे में तो दोस्तो इस smartphone के अंदर आपको back frame दोनों plastic के देखने हो मिलेंगे Display के अंदर glass की protection 180.3 gram का weight, 8.5 mm की थिखने हो मिलेगी ये भी काफी ज़्यदा light weight और compact और slim smartphone है Okay, इस smartphone की back की design आपको काफी ज़्यदा पसंद आ सकती है Okay, बात करते हैं next smartphone के बारे में जो की रहता है Xiaomi की तरब से Poco X5 Pro ये smartphone recently launch हुआ है इसमें आपको कई सारी new color scheme देखने को मिलेंगी Poco X5 Pro के अंदर आपको किसी feature में कोई compromise करना नहीं पड़ेगा मैं आपको step by step सारे features जो explain कर देता हूँ आपका doubt भी clear हो जाएगा दोस्तो इस smartphone के अंदर आपको M.O.LED 6.67 इंचिस की display देखने हो मिलेगी 1.Vilion colors की support देखने हो मिलेगी 120Hz का refresh देखने हो मिलेगा Dolby Vision प्लस HDR10 Plus की support भी देखने हो मिलेगी 86.8% का screen to body ratio Corning Gorilla Glass 5 की protection है Octa-Core Qualcomm Snapdragon 778G 5G processor देखने हो मिलेगा 6.9-minute के साथ आता है Android version 12 पर वेज़ड है इसमें आपको like rear part में triple camera setup देखने हो मिलेगा 108-mah-bixel का primary camera 8-mah-bixel का Android 2-mah-bixel का macro 4K वाइच 30fps तक में maximum video record कर सकते हैं Front में 16-mah-bixel का selfie camera साथी दोस्तों इसमें आपको stereo speaker देखने हो मिलेगे 3.5-mah-bixel jack भी देखने हो मिलेगा Bluetooth version 5.2 USB Type-C 2.2 भी the OTG In-Display fingerprint sensor देखने हो नहीं मिलेगा इसमें आपको side mountain fingerprint sensor देखने हो मिलेगा 5000 mAh की betty के साथ 66-bot की fast charger देखने हो मिलेगी साथी इस smartphone के अंदर आपको 3 class scheme देखने हो मिलेगी साथी इस smartphone का antutu score भी काफी अच्छा है Like 5,31,398 देखने को मिला है योकि काफी अच्छी बात है Build quality के बारे हम बात करने तो दोस्तों इस smartphone के अंदर आपको back frame दोनो प्लास्टिक के गुरलग लास 5 की प्रोडेक्शन 181 gram का weight 7.9 mm की थिखने साथ आपको इस smartphone के अंदर देखने हो मिलेगी Recently launch हुआ है Top latest smartphone है तो आप इसको भी purchase कर सकते हैं 25,000 की price range में आपको Amazon और Flipkart दोन प्रेटफरम पर देखने को मिल जाएगा बागी दोस्तों ये तीने smartphone अपनी brand value की साब से अपने specifications की साब से अपने price point पर काफी the better value for money है अब अपनी priority है फिर need के according है फिर choice के according कोई सा smartphone भी purchase कर सकते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगी वीडियो को like कर देना आप मारे चैनल पर नाया है प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेकॉज ऐसी निव इंट्रेस्टिंग और लेटेस्ट मोबाइल फोन से लेटेड अपडेटेड वीडियो आप तक पहुंचती रहती हैं मिलते हैं आप से के लिए कैसी निव इंट्रेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों बाब बाई and take care